इस वीडियो में जिस ड्रग का रिव्यू करेंगे उसका नाम है Aquazide 12.5। 12.5 दरअसल इसकी Dose है। Dose आपके पास 12.5 लो होती है, 25 mg जो इसकी डबल Dose है वो थोड़ी मीडियम होगी और 50 mg इसकी हाई Dose है। Aquazide का जो जेनेरिक है ना, that is called hydrochlorothiazide. ये टैबलेट्स होती हैं और ये टैबलेट्स ख़ास करके ब्लड प्रेशर में इस्तेमाल की जाती हैं। जिन लोगों को ब्लड प्रेशर जैसी बीमारी है उनमें ये ड्रग इस्तेमाल करते हैं। अब उससे होगा क्या कि ये एक्स्ट्रा वाटर जो आपके प्लाज्मा में मौजूद है यूरिन की फॉर्म में एक्सक्रीट आउट कर लेगा, जिसकी वजह से आपका ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो जाता है। तो मतलब ये हुआ कि ये एक डायूरेटिक है, यूरिन आउटपुट बढ़ा देता है, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो जाता है। तो आप चाहे लो Dose में इस्तेमाल कीजिए या 50 mg high Dose में इस्तेमाल कीजिए, दिन में एक ही टैबलेट लेनी होती है। अच्छा, कुछ लोगों को edema होता है, यानी कि उनका जो फ्लूइड है ना उनके टिश्यू में आ जाता है, उनके टिश्यू फूल जाते हैं। अब ऐसी कंडीशन में बॉडी फ्लूइड ज़्यादा है तो आपको hydrochlorothiazide इस्तेमाल करनी होती है और वो hydrochlorothiazide आपके बॉडी का एक्स्ट्रा वाटर यूरिन की फॉर्म में एक्सक्रीट कर लेता है। इससे भी आपका ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा और edema भी ख़त्म हो जाएगा। अक्सर लोगों को heart failure है, heart failure में आपका हार्ट पंप नहीं कर पाता, तो आप once again off the label ये ड्रग इस्तेमाल कर सकते हैं वंस डेली, या ऐसी कंडीशन क्योंकि heart failure है तो आप ट्वाइस डेली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 25 mg की ड्रग आप यूज़ करें। इसके साथ साथ अगर आपके पास फ्लूइड रिटेंशन हो गई है, यानी आपकी बॉडी में फ्लूइड बढ़ता ही जा रहा है, तो फ्लूइड को ख़त्म करने के लिए Aquazide एक बहुत मुफीद ड्रग है। 12.5 mg की बजाय आप 25 mg की Dose इस्तेमाल कर सकते हैं ट्वाइस डेली, यानी दिन में दो बार। नॉर्मल ब्लड प्रेशर के लिए दिन में एक ही बार आपके लिए काफ़ी थी Dose. अब ये तो आप ठीक है लाइफ सेविंग काम कर रहे हैं, heart failure वगैरह बचा रहे हैं, लेकिन इसके अलावा सर चकराना, पेट में दर्द होना, थकावट महसूस करना, लिवर के ऊपर एडवर्स इफेक्ट यानी हिपैटोटॉक्सिसिटी होना, कैल्शियम के लेवल ब्लड में इंक्रीज हो जाना, लिपिड का लेवल बढ़ जाना, यूरिसीमिया हो जाना, पोटाशियम के लेवल्स डिक्रीज हो जाना, मैग्नीशियम के लेवल कम हो जाना, ब्लड प्रेशर अपने लेवल से ज़्यादा कम हो जाना यानी हाइपोटेंशन, ये सारे मसले मसाइल हो सकते हैं क्योंकि आपकी बॉडी से पानी एक्सक्रीट हो रहा है जिसमें ये तमाम नमकियात एक्सक्रीट हो सकती हैं। तो इससे ज़रा मोहतात रहिए और ख़ुद से ये ड्रग इस्तेमाल नहीं करेंगे, डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक इस्तेमाल करेंगे। कोई Question होगा तो हमसे कमेंट सेक्शन में पूछिए। साथ ही चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।